जय हिंद। का हाल चाल है हो छुआ लोगिन? बाबू JPSC और JSSC से संबंधित आपके मन में कई प्रकार के प्रश्न उठते हैं कि JSSC CGL का एग्जाम कब होगा, JPSC का विज्ञापन कब आएगा। आज हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि JPSC का विज्ञापन आएगा तो उसमें कितने वैकेंसी रहेंगी। हालांकि जो भी हमें ऑथेंटिक स्रोत से जानकारी मिलती है, ये जानकारी आप तक साझा करने की हम कोशिश करते हैं। हालांकि मेरा काम रोज ये नहीं बचता है कि हम आपको रोज न्यूज बना करके दें और आपको हम भ्रमित करें। मेरा काम यही है कि ऑथेंटिक जानकारी जो भी हो हम आपके बीच ले करके आते हैं और बीच-बीच में ये भी बताते चलते हैं कि वैकेंसी कब आएगी और कब आपकी एग्जाम होगी। इसी क्रम में आज हम आपको ये वीडियो देने जा रहे हैं जिसमें ये आपके मन में ही ये प्रश्न उठते हैं बाबू कि JPSC की विज्ञापन कब आएगी या तो JSSC CGL की परीक्षा कब होगी, JSSC की सीजीएल की परीक्षा कब होगी, नगरपालिका का जो री एग्जाम है वो कब होगा, या JPSC की विज्ञापन कब होगी, कब आएगी और इसमें टू को टोटल सीटों की संख्या कितनी रहेगी। ये सारी चीजें आप छोटे मोटे कुछ ऐसे अपडेट आते हैं तो हम बार बार, चूंकि हम आपको पहले ही बताएं कि मेरा काम आपको वीडियो न्यूज से संबंधित हर दिन नहीं दे सकते हैं क्योंकि बाबू मेरा पढ़ाना काम है। तो Telegram Channel पे आप ज्वाइन कर जाएंगे, Telegram Channel पे कुछ ऐसे अपडेट होते हैं तो आपको हम वहीं दे देते हैं। वीडियो बनाना हम रोज उचित नहीं समझते हैं। आइए हम बात करते हैं JSSC CGL से संबंधित। तो JSSC CGL की जो एग्जाम होगी वो आपकी जनवरी में होगी, इस बात को आप ध्यान दे लीजिएगा। और सत्रह जगह आप ये कमेंट मत करने लगिएगा कि एग्जाम कब होगी। आप यहाँ अच्छे ढंग से सुनिए कि JSSC की जो एग्जाम होगी वो आपकी जनवरी में होगी। जनवरी में काहे होगी, दिसंबर में जो सोलह सत्रह दिसंबर आपको समय दिया गया उसमें इसलिए नहीं होगी काहे कि नगरपालिका के एग्जाम में धांधली हुई है, वही धांधली को लेकर के समझिए उस पर जांच चल रही है या तो एजेंसी कमर कस रही है कि सीजीएल की एग्जाम में ऐसी कोई लापरवाही ना बरती जाए। तो इसीलिए जो आपको सोलह और सत्रह का डेट सीजीएल का दिया गया था, ये डेटवा में आपका नगरपालिका का री एग्जाम होगा। जो सीजीएल का डेटवा था वो डेटवा में आपका दिसंबर में नगरपालिका का एग्जाम होगा। इस बात को आप ध्यान रखिएगा और इसी चीज को मान करके आपको तैयारी करनी है। हालांकि तैयारी आपकी पूरी पहली हो जानी, जानी चाहिए। अब आती है JPSC की बात। तो JPSC का जो विज्ञापन है वो जनवरी में आने की पूरी संभावना है। इससे पहले भी आ सकती है JPSC की विज्ञापन, और ये विज्ञापन होगी जिसमें सीटों की संख्या साढ़े तीन सौ से लेकर के चार सौ के बीच होगी।
आप कई प्रकार के अफवाह भी आपको सुनने को मिलता है कि इतने विज्ञापन जो होगी संख्या, विज्ञापनों की संख्या, विज्ञापन ये रहेंगे, सीटों की संख्या इतनी होगी उतनी होगी, लेकिन आप इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, साढ़े तीन सौ से लेकर के चार सौ वैकेंसी रहेगी और इसमें सीटों की संख्या होगी। तो यही थी बाबू जानकारी। और एक ऑथेंटिक जानकारी अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप इस चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। आपको यहाँ तैयारी करवाने के साथ साथ एक सटीक ऑथेंटिक जानकारी भी यहाँ दी जाती है। और Telegram Channel पे आप जरूर ज्वाइन कर लेंगे, क्योंकि आप Telegram Channel पे ज्वाइन करते हैं तो आपको वहाँ छोटी मोटी जानकारी हमेशा दी जाती है। तो यही थी बाबू आज की जानकारी। मुझे पूरी उम्मीद है कि अब अब जो आपके मन में ये लगातार प्रश्न चल रहे थे, इस भ्रम को इस वीडियो द्वारा दूर कर दिया गया होगा। बाबू मिलते हैं कोई दूसरे वीडियो में, तब तक रखिएगा अपना ध्यान। जय हिंद।